नमस्कार साथियों, अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज की ये क्लास आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। और आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और अच्छी खासी संख्या में पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग mppsc की बात कर लीजिए, mp si की बात कर लीजिए, mp police की बात कर लीजिए, जेल प्रहरी, आप देखेंगे पटवारी, व्यापम के और भी तमाम एग्जाम होते हैं जिसमें आपकी तमाम शिक्षक भर्तियां भी होती रहती हैं, वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन की और भी पेपर होते रहते हैं। और मेरा ऐसा कहना है कि देखिए, आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के आप लोग देखेंगे तो आप लोगों की समझ में आएगा कि मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स आपकी परीक्षाओं के लिए कितना महत्वपूर्ण है। तो आज की इस क्लास में कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपके शामिल किए गए हैं, उन पर हम लोग बात करेंगे, उनके आंसर हम लोग जानेंगे। पहले आप लोग एक बार मध्य प्रदेश को देख लीजिए। देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप लोग देख रहे हैं कि बीच में आपको मध्य प्रदेश देखने को मिल जाएगा। ये आपका मध्य प्रदेश है। और आप देखेंगे कि अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। क्या है? भोपाल है। और मध्य प्रदेश से लगे हुए राज्य आप देखें, महाराष्ट्र हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, आपका उत्तर प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, यानी कि पांच राज्यों से सीमा लगती है। और आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश से अलग करके ही छत्तीसगढ़ एक नया राज्य बनाया गया था। ये बात है एक नवंबर सन 2000 की। और मध्य प्रदेश को राज्य कब बनाया गया था? एक नवंबर 1956 में। और भी अगर हम लोग यहाँ के बारे में बात करें तो यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी 11 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 29 सीटें हैं। तो इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार, क्या कर लेता है, पूछ लेता है। और आपको बता दूं कि जो मध्य प्रदेश का नाम है ना मध्य प्रदेश, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। और मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी दूधराज साहेब बुलबुल, राज्यकीय पशु बारहसिंघा, राजकीय वृक्ष बरगद है, राजकीय पुष्प सफेद लिली है, राजकीय खेल मलखम्ब है, राजकीय जो मध्य प्रदेश का राज्य नाट्य है वो माच है, और राष्ट्र मध्य प्रदेश का राज्य नृत्य राई है, और फसल सोयाबीन है। तो इस तरह के इनके बारे में भी आप लोग याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश को आप लोग तमाम राज्यों के तमाम नामों से जानते हैं, जैसे नदियों का मायका भी कहते हैं, सोया राज्य कहते हैं, हृदय प्रदेश, कोहिनूर हीरा, यानी कि आप देखते हैं पन्ना में हीरा पाया जाता है तो कोहिनूर प्रदेश, लघु Bharat, tiger state, central province, Berar के नाम से भी जानते हैं। और आप देखेंगे जब तक छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था तब तक क्षेत्रफल में सबसे बड़ा हुआ करता था, अब आपका दूसरे नंबर पर आता है। और इसका क्षेत्रफल देखें तो 3,08,252 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है मध्य प्रदेश। अब पहले नंबर पर आपका राजस्थान आता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और एक बार मध्य प्रदेश का map ऐसे में देख लीजिए, ये राजस्थान आपको देखने को मिलेगा, उत्तर प्रदेश हो गया, ये छत्तीसगढ़ हो गया, ये महाराष्ट्र हो गया, ये गुजरात हो गया। तो कई बार हम लोग इस पर बात भी कर चुके हैं, विस्तार से क्लासें ली हुई हैं। तो प्लेलिस्ट सूची में जाइए, आप लोगों को मुझे लगता है जी के जी एस, फिर चाहे किसी राज्य की बात कर लीजिए या भारत की या विश्व के, तो उसके लिए काफ़ी आपके पास वहाँ Study Material आपको मिल जाएगा। भोपाल देख लीजिए, इसकी राजधानी है, ये उज्जैन हो गया, इंदौर हो गया, ये जबलपुर हो गया, समझ रहे हैं आप लोग। ये नया जिला निवाड़ी जो टीकमगढ़ से अलग करके बनाया गया था। तो आज हमें इन्हीं के बारे में जानना है और इन्हीं से संबंधित आपकी क्लास में इसमें क्वेश्चंस शामिल किए गए हैं। क्या क्वेश्चंस शामिल किए गए हैं? और सबसे पहले हम लोग पहले क्वेश्चंस पर चलते हैं। मध्य प्रदेश का गठन किस आयोग की अनुशंसा पर किया गया था? मध्य प्रदेश राज्य का गठन किस आयोग की अनुशंसा पर किया गया था? फजल अली आयोग, काका कालेलकर आयोग, हरिश्चंद्र आयोग, इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं कि फजल अली आयोग की अनुशंसा पर मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया था। तो इसमें क्या लगाओगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका। क्वेश्चन है हमारे सामने दूसरा, राजस्थान की सिरोंज तहसील को किस जिले में शामिल किया गया था मध्य प्रदेश के? खंडवा, रीवा, विदिशा, सतना। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए विदिशा। क्या? विदिशा। अगर आप लोगों को क्वेश्चंस का आंसर आता है तो उसका आप लोग ऑप्शन में नीचे लिख सकते हैं, कमेंट में आप लोग ए लिख सकते हैं, बी उसका आंसर सही है तो बी लिख सकते हैं, सी है तो सी लिख सकते हैं, डी है तो डी लिख सकते हैं। तो अगर आपके पास टाइम रहता है और आप लोगों को आता है तो आप लोग नीचे जरूर लिखा करिएगा। सेंट्रल प्रोविंस और बरार की राजधानी कहाँ थी? इंदौर, भोपाल, नागपुर, ग्वालियर। तो आप सभी जानते हैं कि नागपुर थी। क्या नागपुर थी? मध्य प्रदेश में कितने संभाग और जिले हैं? वर्तमान मध्य प्रदेश की बात हो रही है तो आप देखेंगे 10 संभाग बावन जिले, 10 संभाग 60 जिले, 50 संभाग 10 जिले या 10 संभाग 45 जिले। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन बिल्कुल सही लगाएंगे, 10 संभाग बावन जिले, 10 संभाग बावन जिले। और सबसे नया जिला कौन सा है? आप सभी जानते हैं कौन सा है, बताइए। आपका निवाड़ी है। बुरहानपुर को किस जिले से अलग करके नया जिला बनाया गया था? गुना, सतना, शहडोल और आपका खंडवा। तो आपको बता दूं बुरहानपुर को खंडवा से अलग करके नया जिला बनाया गया था। मध्य प्रदेश निम्न में से किस प्रकार का राज्य है? भू आवेष्टित राज्य, सीमांत राज्य, मैदानी राज्य, इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं कि भू आवेष्टित राज्य है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसी देश से नहीं लगती है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और देखिए गुजरात हो इसकी पाकिस्तान से लगती है, राजस्थान की लगती है पाकिस्तान से पंजाब, जम्मू कश्मीर और आप देखेंगे लद्दाख, पांच राज्यों की सीमा लगती है पाकिस्तान से, और अफगानिस्तान से केवल एक राज्य की सीमा लगती है लद्दाख से। इस तरह के क्वेश्चंस भी आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है। और देखिए जो लद्दाख है आपका, इसकी सीमा चाइना, अफगानिस्तान, पाकिस्तान तीन राज्यों से लगती है लद्दाख की। वहीं अगर आप लोग चाइना से देखें तो लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों की सीमा लगती है चाइना से। और नेपाल से देखें तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, पांच राज्यों की सीमा लगती है आपकी नेपाल से। और वहीं भूटान की बात करें तो आप देखिए सिक्किम हो गया, यहीं आपका कौन, पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया और अरुणाचल प्रदेश, चार राज्यों की सीमा लगती है। वहीं अगर हम लोग म्यांमार से बात करें तो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, चार राज्यों की सीमा इससे भी लग रही है। और त्रिपुरा किसकी बात करें, बांग्लादेश की, क्योंकि आप सभी जानते हैं सबसे ज़्यादा सीमा हमारी बांग्लादेश से लगती है, सबसे कम अफगानिस्तान से। बांग्लादेश में आप देखें तो मिजोरम हो गया, त्रिपुरा हो गया, आपका असम हो गया, मेघालय हो गया, पश्चिम बंगाल, पांच राज्यों की सीमा इससे भी लगती है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन मुझे लगता है कि map को आप लोगों को हमेशा याद रखना होगा। तो इसमें ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। भोपाल को राज्य, भोपाल को राज्य निर्माण के प्रारंभिक समय में किस प्रकार के वर्ग में शामिल किया गया था? और आप सभी जानते हैं जब भोपाल को राजधानी बनाया गया था उस समय ये जिला नहीं था। Part A state, part B state, part C state या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं पार्ट सी में शामिल किया गया था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 28 मई उन्नीस सौ अंठानवे को बी आर दुबे आयोग की सिफारिश पर कितने जिलों का गठन किया गया था? 10, 5, 15, 6। तो आप देखेंगे 10 जिलों का गठन किया गया था। 30 जून उन्नीस सौ अंठानवे को सिंहदेव कमेटी की अनुशंसा पर कितने जिलों का गठन किया गया था? 12, 6, 5, 8। तो आप सभी जानते हैं कि 6 जिलों का। छत्तीसगढ़ के गठन के पूर्व मध्य प्रदेश में कितने जिले थे? और 60, 50, 55, 61, यानी कि 61 थे। यानी कि छत्तीसगढ़ के पहले गठन होने के पहले की बात हो रही है, जस्ट पहले आप देखेंगे 61 जिले थे। और सन 2000 में छत्तीसगढ़ के गठन के पश्चात मध्य प्रदेश में कितने जिले बचे थे? पैंसठ, चालीस, पचपन और आप देखेंगे कि आपके कितने? 45। तो 45, 16 जिले आप देखेंगे छत्तीसगढ़ में चले गए थे और छत्तीसगढ़ अलग राज्य बन गया था। 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को गठन के समय मध्य प्रदेश में कितने जिले थे? 45, 46, 43, 40। तो 43 थे, टोटल 43। भोपाल राजनांदगांव को पृथक जिला कब बनाया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर, तीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर, छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर, या आप देखेंगे 30 नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर। तो ये 26 नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को भोपाल और राजनांदगांव को जिला बनाया गया था। ठीक है, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। 15 अगस्त 2003 को अशोकनगर जिले को किस जिले से अलग करके बनाया गया था? खंडवा, गुना, शहडोल, अनूपपुर। तो आप देखेंगे गुना से अलग करके अशोकनगर जिले को 15 अगस्त उन्नीस, पंद्रह अगस्त 2003 में जिला बनाया गया था मध्य प्रदेश का। अलीराजपुर को किस जिले से अलग करके जिला बनाया गया था? झाबुआ, नर्मदापुरम, सीधी, चंबल। तो झाबुआ से अलग करके बनाया गया था। किससे? झाबुआ से। विंध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ है? भोपाल, जबलपुर, रीवा, ग्वालियर। तो विंध्य प्रदेश की रीवा राजधानी थी।
क्या? रीवा। वर्ष 2008 में सिंगरौली जिले का गठन किस जिले का विभाजन करके अलग करके बनाया गया था? रीवा, सीधी, झाबुआ, शहडोल। तो सीधी से अलग करके बनाया गया था आपका सिंगरौली, ठीक है। दसवां संभाग किसे बनाया गया था? इंदौर, रीवा, होशंगाबाद, शहडोल। तो शहडोल को दसवां संभाग बनाया गया था। नर्मदापुरम किस ना संभाग का नया नाम है? होशंगाबाद, रीवा, जबलपुर, शहडोल। तो होशंगाबाद संभाग का नया नाम क्या है? क्या नाम है, क्या है बताइए? नर्मदापुरम। अगला क्वेश्चन है, अविभाजित मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती थी? देखिए विभाजित होने के बाद तो पांच राज्यों को स्पर्श करती है, लेकिन जब मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ का हिस्सा था, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था, उस समय कितने राज्यों से सीमा लगती थी? सात, पांच, छह, आठ। तो सात राज्यों, सात राज्यों से इसकी सीमा लगती थी। एक बार आप लोग map में देख लीजिए। देखिए एक, दो, तीन, यानी कि राजस्थान एक, गुजरात दो, महाराष्ट्र तीन और उत्तर प्रदेश चार, ठीक है, ये चार हो गए। अब आप देखिए छत्तीसगढ़ ये भी हिस्सा मध्य प्रदेश का था, तो राज झारखंड झारखंड से लग रही है, पांच हो गए। और उसके बाद उड़ीसा से लग रही है, छह हो गए, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे आपकी किससे, इससे भी लगती थी, आंध्र प्रदेश था ना तेलंगाना का, तेलंगाना पहले आंध्र प्रदेश का हिस्सा था, तो इससे भी लगती थी। तो इस तरह से आप देखेंगे सात टोटल थे। और अभी अगर वर्तमान में बात करें कितने राज्यों से लगती है, तो राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, तो पांच राज्यों से लगती है। ये छोटी बातें हैं लेकिन मोटी बातें हैं। देश के पांच राज्यों से मध्य प्रदेश की सीमा मिलती है, बताइए निम्न में से किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश को नहीं छूती है? राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। तो आप सभी जानते हैं कि पश्चिम पश्चिम बंगाल से नहीं लगती है। अब पश्चिम बंगाल ये है, मध्य प्रदेश ये है, कहाँ से लगेगी, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस नगर का नाम चंद्रशेखर आजाद नगर घोषित किया गया? सतना, रतलाम, झाबुआ और आप देखेंगे भावरा। तो भावरा गांव का नाम अब क्या रखा गया है? चंद्रशेखर आजाद नगर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, मध्य प्रदेश का नामकरण किसके किसने किया था? महात्मा गांधी, श्यामचंद श्यामचरण शुक्ल, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर हरि। आपको बताया है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसका मध्य प्रदेश नाम दिया था, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग जबलपुर, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग जबलपुर, इंदौर, भोपाल या नर्मदापुरम। तो आप सभी जानते हैं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? जबलपुर। देखिए एक और बात बता देता हूं, कई परीक्षाओं में मैंने देखा है कि आ बा सा दा के रूप में आपने देखा होगा कि ऑप्शन दिए जाते हैं, कई परीक्षाओं में ए बी सी डी के रूप में दिया जाते हैं। तो आप लोग इन्हें जरूर याद रखा करिएगा, किसी भी तरह से आए आप लोग याद रखते हैं, आप लोग इतने समझदार हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? छिंदवाड़ा, भोपाल, इंदौर, रीवा। तो आप सभी जानते हैं कि छिंदवाड़ा ही है। क्या है? छिंदवाड़ा है। जहांगीर महल ओरछा का निर्माता है वीर सिंह देव बुंदेला या छत्रसाल जुझार सिंह, राज, राजा कीर्तिपाल। तो आप सभी जानते हैं कि वीर सिंह बुंदेला।
और ओरछा बाबा का टीकमगढ़ में पड़ता है, जहांगीर महल कहाँ है? ओरछा में। ठीक है। खरबूजा महल किस जिले में है? खरबूजा महल धार, रायसेन, मंडला, दसपुर। तो आप सभी जानते हैं कि धार में है। कहाँ है? धार में है। मंदसौर किले के निर्माण से संबद्ध है। मंदसौर किले के निर्माण से संबद्ध है अलाउद्दीन खिलजी, अकबर, समुद्रगुप्त, सम्राट अशोक। तो आप सभी जानते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी है। कौन है? अलाउद्दीन खिलजी, मंदसौर किले से। फारूकी वंश का संस्थापक होशंग शाह, मलिक रजा, अलब खां, महमूद खिलजी। तो ये याद रखिए मलिक रजा। देखिए मेरी कोशिश तो यही रहती है कि हर क्वेश्चंस का आंसर सही बताया जाए। अगर फिर भी कहीं गलती हो जाती है तो उसका आप लोगों को अगर मालूम रहा करे तो नीचे विस्तार से थोड़ा लिख दिया करिएगा। क्या रहता है कि देखिए मैं भी इंसान हूँ, हो जाती है गलतियाँ। आजमगढ़ या आदमगढ़ की गुफाएं कहाँ हैं? धार, होशंगाबाद, हरदा, बैतूल। तो ये होशंगाबाद में देखने को मिलेगी। कहाँ? होशंगाबाद में। किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा मिलती है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, या आप देखेंगे कि इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर प्रदेश की आप सभी जानते हैं। मध्य प्रदेश में ज्योतिर्लिंगों की संख्या कितनी है? दो, चार, तीन, एक। तो दो आपको देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश का डेट्राइट किस शहर को कहते हैं? मंडीदीप, रायसेन, भोपाल, पीथमपुर। तो पीथमपुर को कहते हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय संग्रहालय मध्य प्रदेश में कहाँ है? इंदौर, जबलपुर, भोपाल, बुरहानपुर। तो आप देखेंगे भोपाल में देखने को मिलेगा। सचिन तेंदुलकर ने पहला दोहरा शतक मध्य प्रदेश के किस स्टेडियम में लगाया था? Holkar, captain Roop Singh stadium, Nehru stadium, इनमें से कोई नहीं। तो कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा? मध्य प्रदेश में ग्वालियर में आप लोग देखे होंगे। तानसेन की समाधि कहाँ है? ग्वालियर, बुरहानपुर। तानसेन की समाधि कहाँ है? या इंदौर में? तो आप सभी जानते हैं कि ग्वालियर में ही आपको देखने को मिलेगी। कहाँ? ग्वालियर में। ग्वालियर का किला किसने बनवाया था? राजा विक्रमादित्य, राजा मानसिंह तोमर, राजा सूरसेन, या इनमें से कोई नहीं। तो राजा सूरसेन ने। ठिठुरता हुआ गणतंत्र के लेखक कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी, हरिशंकर परसाई, कालिदास या सुमित्रा सुमित्रा नंदन पंत। कौन थे इसमें? हरिशंकर परसाई। ठिठुरता हुआ गणतंत्र, ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। संध्या अग्रवाल किस खेल से संबंधित है? हॉकी, क्रिकेट, शतरंज, कबड्डी। तो ये क्रिकेट से है, मध्य प्रदेश से संबंधित है इनका। मध्य प्रदेश के मोहम्मद समीर दाद किस खेल से संबंधित हैं? क्रिकेट, कबड्डी, हॉकी, इनमें से कोई नहीं। तो हॉकी से संबंध है इनका। उज्जैन शहर किस नदी पर बसा है? क्षिप्रा, नर्मदा, ताप्ती, वैनगंगा। तो आप सभी जानते हैं कि क्षिप्रा नदी के किनारे बसा है, महाकालेश्वर मंदिर है यहाँ, और आपका कुंभ का मेला भी लगता है यहाँ मध्य प्रदेश में।
पुष्प पुष्प की अभिलाषा के लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई, माखनलाल चतुर्वेदी, कालिदास या सुमित्रा महाजन पंत। ये आप देखेंगे माखनलाल चतुर्वेदी। कौन? माखनलाल चतुर्वेदी। पुष्प की अभिलाषा, माखनलाल चतुर्वेदी। ध्रुपद केंद्र मध्य प्रदेश के किस स्थान पर है? इंदौर, विदिशा, भोपाल। ध्रुपद केंद्र मध्य प्रदेश के किस स्थान पर है? बैतूल। तो आप देखेंगे भोपाल में ये देखने को मिलेगा। कहाँ? भोपाल में देखने को मिल जाएगा। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? नर्मदा, ताप्ती, पार्वती, बेतवा। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा किसे कहते हैं? मध्य प्रदेश की जीवन रेखा आप लोग नर्मदा नदी को कहते हैं। ये मध्य प्रदेश से निकलती है और आप देखते हैं कि खंबात की खाड़ी में गिर जाती है अरब सागर के पास। मध्य प्रदेश का राज्य पक्षी का नाम क्या है? गिद्ध, गौरैया, फ्लाई केचर या मयूर। तो आप सभी जानते हैं कि फ्लाई केचर है। साहेब बुलबुल सुने हैं? तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश का के राज्य पशु का नाम क्या है? शेर, हिरन, बारहसिंगा। मध्य प्रदेश के राज्य पशु का नाम क्या है? शेर, हिरन, बारहसिंगा, बाघ। तो आप सभी जानते हैं कि बाघ है, क्या है? बारहसिंगा है, ना कि बाघ। ये, ये जरूर याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के राज्य पुष्प का नाम क्या है? लिली, लिलियम कैंडिडम, ए सूरजमुखी, गुलाब, मैरी गोल्ड। तो आप सभी जानते हैं कि लिलियम कैंडिडम है। इसके दोनों नाम याद रखा करिएगा। किस शहर का प्राचीन नाम दसपुर है? नीमच, मंदसौर, रतलाम, महेश्वर। तो मंदसौर का है। किसका? मंदसौर का है। कहते हैं कि रावण का यहाँ से संबंध रहा है मंदोदरी का। निम्नलिखित में से किस कौन सा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? माधव राष्ट्रीय उद्यान शिवपुरी में, संजय राष्ट्रीय उद्यान सीधी में, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया में और बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान ये नहीं है, आप देखिए, ठीक है। बाकी तीनों तो आप लोगों को मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगे, डी नहीं है इसमें, आप लोग याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस स्थान पर Raja Ramanna centre for advance technology स्थित है? चेन्नई, इंदौर, बेंगलोर, हैदराबाद। तो ये आपको इंदौर में देखने को मिलेगी। कहाँ? इंदौर में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए एनसीसी प्रशिक्षण महाविद्यालय स्थित है जबलपुर, इंदौर, रीवा, ग्वालियर। तो ये आपको ग्वालियर में देखने को मिल जाएगा, महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए। तानसेन का मूल नाम क्या था? मरकंद पांडे, बाज बहादुर, लाल कलावंत या रामतनु पांडे। तो रामतनु पांडे थे। क्या नाम था? रामतनु पांडे। कान्हा नेशनल पार्क किस जिले में है? कान्हा नेशनल पार्क किस जिले में है? जबलपुर, शहडोल, उमरिया या आप देखिए मंडला। तो ये मंडला में देखने को मिलेगा। कहाँ? मंडला में। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? नर्मदा नदी का उद्गम स्थल क्या है? भेड़ाघाट, अमरकंटक, डिंडोरी, इलाहाबाद। तो ये अमरकंटक आपको देखने को मिल जाएगा। कहाँ? अमरकंटक। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति। या आप देखिए भारत के मुख्य न्यायाधीश तो राष्ट्रपति साहब करते हैं। एक बात और आपको बता देता हूं, मध्य प्रदेश का जो उच्च न्यायालय है ये आपको देखने को मिलेगा कहाँ है? इसकी मुख्य ब्रांच जबलपुर में है। इसकी खंडपीठ इंदौर आपको ग्वालियर में देखने को मिलेगी।
छत्तीसगढ़ का मातृ राज्य बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड या मध्य प्रदेश। तो आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश से अलग करके आपका छत्तीसगढ़ राज्य बना था, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ कहाँ है? देखिए अब क्वेश्चन ही पूछ लिया है। जबलपुर, भोपाल, ग्वालियर और इंदौर। तो आप सभी जानते हैं कि जबलपुर में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? जबलपुर में। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जनजाति समूह कौन सा है? मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जनजाति समूह, ये आप देखिए कई परीक्षाओं में पूछ लिया है, भील, गोंड, कोल, भील, गोंड, कोल, बेंगा। तो इसमें आप लोगों को भील देखने को मिलेगी। कौन? भील। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। मध्य प्रदेश का पड़ोसी राज्य नहीं है छत्तीसगढ़, गुजरात, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश। तो उड़ीसा नहीं है, बाकी तो आप देखेंगे तीनों हैं। जैसा कि आपको बताया है उड़ीसा देखिए ये है। जब मध्य छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था तब सीमा लगती थी मध्य प्रदेश की, किससे? उड़ीसा से, लेकिन अब नहीं लगती है। ठीक है, मध्य प्रदेश और उड़ीसा के बीच में अब छत्तीसगढ़ आ गया है, छत्तीसगढ़ ने टांग अड़ा ली है। ठीक है, मालवा की पठार की सर्वोच्च चोटी, मालवा के पठार की सर्वोच्च चोटी का नाम आपको बताना है। जानापाव, सिद्ध, सिगार, सिद्धवाला, धूपगढ़। तो ये आप देखेंगे सिगार है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। बेतवा नदी का उद्गम स्थल क्या है? बेतवा नदी की बात हो रही है, उद्गम स्थल आपको बताना है बेतवा नदी का। विदिशा, सांची, रायसेन और होशंगाबाद जिला। तो रायसेन जिला है, क्या है? रायसेन जिला है। चंबल नदी में नहीं मिलती है कालीसिंध, क्षिप्रा, कैन, बेतवा। तो यानी कि कहने का मतलब है कि चंबल की सहायक नदी नहीं है। कालीसिंध, क्षिप्रा, कैन कौन सी है? बेतवा। तो याद रखिए कैन नहीं है, बाकी तीनों है इसकी सहायक नदी। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? अनूपपुर, पचमढ़ी, धार, मंडला। धार मंडला, तो ये आपको याद रखना चाहिए, ये धार में देखने को मिलेगा। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान धार में देखने को मिलेगा। देखिए इसलिए कहते हैं कि कभी-कभी गलती इंसान से भी हो जाती है, समझ रहे हैं आप लोग। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान अनूपपुर, पचमढ़ी, धार और मंडला। तो आप सभी जानते हैं कि मंडला में ये देखने को मिलेगा। भारत के मध्य प्रदेश राज्य के दक्षिण पूर्व भाग में सायपुरा विकासखंड जिला डिंडोरी में स्थित है। और आपको देखने का इसका गठन किया गया था और तब ये मंडला जिले का हिस्सा हुआ करता था। किसका? मंडला जिले का। और मध्य प्रदेश का प्रथम जीवाश्म उद्यान और सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है और एक पौधों की जीवाश्म का राष्ट्रीय उद्यान है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। तो आप लोग याद रखा करिएगा। और इस राष्ट्रीय उद्यान का विस्तार कान्हा राष्ट्रीय उद्यान और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में आपको देखने को मिलेगा मंडला जिले में। ठीक है, और अब अगर वर्तमान की बात करें तो डिंडोरी में आपको देखने को मिलेगा ये, तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। बाघ परियोजना में शामिल राष्ट्रीय उद्यान है माधव, रातापानी, पेंच, या आप देखिए कौन, जीवाश्म, तो पेंच आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
सबसे छोटा अभ्यारण्य, सबसे छोटा अभ्यारण्य कैन घड़ियाल, ओरछा, राला मंडल, नौरादेही। तो आप सभी जानते हैं कि राला मंडल है। कौन सा? राला, राला मंडल है। रातापानी अभ्यारण्य कहाँ है? होशंगाबाद, रायसेन, भोपाल, राजगढ़। रायसेन में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? रायसेन में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, नदियों का मायका किसे कहते हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, बिहार। तो जैसा कि आप सभी जानते होंगे मध्य प्रदेश को कहते हैं। किससे? मध्य प्रदेश को कहते हैं। चुलिया जलप्रपात किस नदी पर है? नर्मदा, पार्वती, चंबल या इनमें से कोई नहीं? तो चंबल नदी पर है। किस पर है? चंबल नदी पर है। मध्य प्रदेश का पहला आदिवासी खेल विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? मुरैना, भिंड खेल विश्वविद्यालय पहला आदिवासी। अलीराजपुर, सिंगरौली, तो ये अलीराजपुर में देखने को मिलेगा। सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा। मध्य प्रदेश के पहले आकाशवाणी केंद्र की स्थापना कहाँ और कब हुई थी? भोपाल में 22 मई 1955, इंदौर में 22 मई 1955 में, ग्वालियर में आप देखेंगे 22 मई 1955 में, जबलपुर में 22 मई 1955 में। तो इंदौर में हुई थी 22 मई 1955 में। मुक्तगिरी जैन तीर्थ स्थल कहाँ है? बैतूल जिले में, विदिशा में, सीहोर में, बुरहानपुर में। तो ये आपको बैतूल में देखने को मिल जाएगा। प्राचीन काल में नर्मदा नदी को किस नाम से जाना जाता था? रावी नदी, रेवा नदी, बैनगंगा नदी, या आप देखेंगे कि इनमें से कोई नहीं, तो ये रेवा नदी के नाम से। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। बाकी गुफाएं मध्य प्रदेश के किस जिले में देखने को मिलेगी? सतना, धार, रीवा और या विदिशा में। तो धार जिले में आपको देखने को मिल जाएंगी। कहाँ? धार जिले में देखने को मिल जाएंगी। और विदिशा किस नदी के किनारे स्थित है? नर्मदा नदी, पार्वती नदी, ताप्ती नदी, बेतवा नदी। तो ये आपको देखने को मिलेगा विदिशा बेतवा नदी के किनारे है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ है? माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ है? राजगढ़, भिंड, होशंगाबाद, उज्जैन। तो होशंगाबाद में हुआ था। डचेस फॉल जलप्रपात कहाँ है? पचमढ़ी, बैतूल, भोपाल, इंदौर। तो आप सभी जानते हैं कि पचमढ़ी में देखने को मिलेगा। कहाँ? पचमढ़ी में। मध्य प्रदेश में स्वच्छता माह है वर्ष 2009 में किस माह में मनाया जाता है? ये 2000 अक्टूबर, अगस्त, सितंबर, जनवरी 2009 से मनाया जा रहा है। कब? अक्टूबर में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कृषि महाविद्यालय कहाँ खोला गया? गंजबासौदा, रीवा, सतना, शहडोल। गंजबासौदा में। मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना कब और कहाँ हुई थी शुरुआत इसकी? 5 अप्रैल 2008 को सीधी में, 15 अप्रैल 2008 को देवास में और 12 अप्रैल 2008 को रीवा में, 26 अप्रैल 2008 को भोपाल में। तो 26 अप्रैल 2008 को भोपाल में। प्रदेश में दूसरा जैव रिजर्व मंडल कहाँ स्थित है? पचमढ़ी, जबलपुर, अमरकंटक, भोपाल। तो ये अमरकंटक में देखने को मिलेगा। कहाँ? अमरकंटक में। बाणसागर परियोजना 15 दिसंबर 2006 को राष्ट्र को समर्पित की गई थी। किस जिले में है? सीधी, शहडोल, सतना, जबलपुर। तो ये शहडोल में देखने को मिलेगी। कहाँ? शहडोल में। मध्य प्रदेश की सबसे कम सीमा किस राज्य से लगती है? छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और गुजरात, राजस्थान।
तो आप सभी लोग देख लीजिए एक बार। देखिए सबसे कम आप देखें गुजरात से लगती है, ठीक है, और सबसे ज़्यादा आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश से लग रही है। यहीं आप देखिए राजस्थान भी है आपका। तो सबसे कम आप देखेंगे कहाँ से, गुजरात से। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। राज्य के भोपाल राज्य के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? नवाब हसन सिद्दीकी, शंकर दयाल शर्मा, विजय शंकर उपाध्याय या पंडित रवि रवि शंकर शुक्ल। भोपाल राज्य की बात हो रही है, भोपाल राज्य के पहले मुख्यमंत्री की बात कर रहे हैं, आपको बताना है कौन थे पहले। तो इनके बारे में भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। क्या कर लेता है, पूछ लेता है आपसे कि भोपाल राज्य के पहले मुख्यमंत्री कौन थे। तो ये भी आप लोग याद रखिए कि इसके थे कौन, भोपाल राज्य के पहले मुख्यमंत्री। तो ये थे शंकर दयाल शर्मा, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, शंकर दयाल शर्मा थे, ठीक है। इनसे क्वेश्चंस पूछे तो आप लोग लगा देना शंकर दयाल शर्मा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने कि कौन सा जलप्रपात नर्मदा नदी पर नहीं है? भेड़ाघाट जलप्रपात, कपिलधारा जलप्रपात, भालकुंड जलप्रपात और दुग्धधारा जलप्रपात। तो इसमें भालकुंड नहीं है, बाकी तीनों आपको नर्मदा नदी पर देखने को मिलेंगे। मध्य प्रदेश विधानसभा में पिता प्रथम नेता प्रतिपक्ष कौन थे? कैलाश कैलाशनाथ काटजू, विश्वनाथ तामस्कर, राजा नरचंद, डॉक्टर हरि सिंह गौर। तो ये आप देखेंगे विश्वनाथ तामस्कर, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी स्थित है सागर में, ग्वालियर में, इंदौर में, इनमें से कोई नहीं। ये आपको भोपाल में देखने को मिलेगी, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। इनमें से कौन मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? बालकृष्ण शर्मा, माखनलाल चतुर्वेदी, बाल कवि बैरागी, सुमित्रा महाजन पंत। सुमित्रा, सुमित्रा कौन? सुमित्रा नंदन पंत, ये कहाँ की थी? सुमित्रा नंद, इनके बारे में बताइए कहाँ की थी सुमित्रा? तो आपको बता दूं को ये इनका संबंध कहाँ से था, सुमित्रा महाजन पंत का। तो आप और इन्हें आप देखें पद्म भूषण भी दिया गया था, समझ रहे हैं। और हमारे देश की क्या थी ये लेखक कवि थी, उत्तर प्रदेश से इनका संबंध था। ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में इन्हें, तो इन्हें आप लोग याद रखिएगा। मध्य प्रदेश का पहला शिल्प ग्राम स्थित है छतरपुर, भोपाल, इंदौर, रायसेन। तो ये छतरपुर में देखने को मिलेगा। जो आप लोग देखते हैं ना खजुराहो, ये भी छतरपुर जिले में पड़ता है। राजा भोज का संबंध किस वंश से था? गुर्जर, परमार, होलकर, तोमर। तो आप सभी जानते हैं परमार वंश से था इनका। चंदेरी युद्ध अठारह सौ पंद्रह सौ अट्ठाईस में मेदिनी राय को हराया था किसने? हुमायूं ने, शाहजहां ने, बाबर ने, अकबर ने। तो आप सभी जानते हैं कि बाबर ने हराया था। किसने? बाबर ने। महू इंदौर छावनी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? सादत खां, तात्या टोपे, दादा भाई अंबेडकर, मल्हार मल्हार राव होलकर ने। तो ये था सादत खान ने। कौन थे? सादत खान ने। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था इंदौर में, भावरा अलीराजपुर में, त्रिपुरी जबलपुर में, डबरा ग्वालियर में। तो त्रिपुरी में हुआ था।
भारत का जिब्राल्टर कहा जाता है बांधवगढ़ दुर्ग को, ग्वालियर दुर्ग को, चंदेरी दुर्ग को, राजवाड़ा दुर्ग को, तो ग्वालियर दुर्ग को कहते हैं। ग्वालियर में आप लोग जाएंगे तो ये किला देखने जरूर जाते होंगे। जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है? मालवा में, बघेलखंड में, बुंदेलखंड में, सतपुड़ा में, तो ये बुंदेलखंड में देखने को मिलेगी आपको। ऊर्जा राजधानी के रूप में मध्य प्रदेश जिला माना जाता है मंडला, सिंगरौली, कटनी, बालाघाट, तो ये सिंगरौली को आप लोग ऊर्जा राजधानी कहते हैं। संस्कृत विश्वविद्यालय है उज्जैन में, भोपाल में, जबलपुर में, इनमें से कोई नहीं, तो आप सभी जानते हैं कि संस्कृत विद्यालय आपको उज्जैन में देखने को मिलेगा। गजगामिनी फिल्म के निर्माता थे अशोक कुमार, किशोर कुमार, मकबूल फिदा हुसैन, कुमार गंधर्व, तो इसमें मकबूल फिदा हुसैन थे। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अश्व अश्वत्थामा मंदिर कहाँ है? ये चंदेरी, ओरछा, असीरगढ़, एरन में, तो ये असीरगढ़ में देखने को मिलेगा आपको। नंदवंश की मुद्राएं प्राप्त हुई हैं बड़वानी, एरन, त्रिपुरी, अवंती, तो ये बड़वानी से देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ है? दसपुर, भेड़ाघाट, पचमढ़ी और सभी जगह, तो ये आप देखेंगे पच कहाँ? भेड़ाघाट में आपको चौसठ योगिनी मंदिर देखने को मिलेगा, चौसठ योगिनी मंदिर। और आपको बता दूं कि दसपुर आपको उत्तर प्रदेश में भी पड़ता है, कहाँ? तो इसके बारे में भी आप लोग इससे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं और आपको मालूम होना चाहिए। चौंसठ योगिनी मंदिर आपका मुरैना में भी देखने को मिलेगा, चौंसठ योगिनी मंदिर खजुराहो में भी देखने को मिलेगा, तो ये जरूर आप लोग याद रखा करिएगा, कई जगह देखने को मिल जाते हैं, तो इसके बारे में बड़ी कन्फ्यूजन भी होती है। भोपाल रियासत कब भारत में विलय हुई थी? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ उनचास, तो उन्नीस सौ उनचास में हुई थी ये। मधुकर शाह ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया था अठारह सौ उनतालीस, अठारह सौ बयालीस, अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ छियालीस में, छिहत्तर में, तो अठारह सौ बयालीस में। शिल्पकला तीर्थ है मांडू, पचमढ़ी, खजुराहो, मेहर, तो खजुराहो, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। लाख बनाने का कारखाना डिंडोरी, उमरिया, पारसिया, लाल बर्रा, ये तो ये आपको उमरिया में देखने को मिलेगा। कहाँ? उमरिया में। मध्य प्रदेश में कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं गुजरता है? एन एच छिहत्तर, N H three, N H two six two seven, N H twenty eight, तो एन एच ट्वेंटी एट नहीं गुजरता है। उष्णकटिबंधीय वन संस्थान स्थित है बैतूल, जबलपुर, रीवा, शिवपुरी, तो ये जबलपुर में देखने को मिल जाएगा। मध्य प्रदेश पंचायत अधिनियम पारित किया गया था उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ में, तो उन्नीस सौ बासठ में मध्य प्रदेश पंचायत अधिनियम पारित किया गया था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, जिसके द्वारा आपने देखा होगा पंचायतों को संविधान में जगह मिली थी, और उसे त्रिस्तरीय पंचायत को जब आपने देखा है जो बानवे तिरानवेवा संविधान माफ करिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन था, उसे अपने अपनाने वाला मध्य प्रदेश पहला राज्य था।
मध्य प्रदेश की पूर्व से पश्चिम तक लंबाई कितना है? पूर्व से पश्चिम 605, 870, 907, या आप देखेंगे 1080, तो ये आपको देखने को मिलेगा 870। उत्तर से दक्षिण 605, ठीक है। साकेत रामायण संग्रहालय ओरछा, कटनी, मेहर, मांडू, तो ओरछा में देखने को मिलेगा ये। लोक एवं पारंपरिक कला के लिए सम्मान दिया जाता है, कबीर सम्मान, तुलसी सम्मान, तानसेन सम्मान, इकबाल सम्मान, तो तुलसी सम्मान दिया जाता है। नौराता लोक नृत्य है मालवा, बुंदेलखंड, मध्य भारत और निवाड़, तो बुंदेलखंड में नौराता आप लोगों ने देखा होगा, नौरता भी बोलते हैं। महामृत्युंजय का मेला रीवा में लगता है, उज्जैन में लगता है, भोपाल में या तेवर में, तो ये उज्जैन में लगता है। कहाँ? उज्जैन में। कोरकू बोली का क्षेत्र है सतना, बैतूल, डिंडोरी, रीवा, तो ये बैतूल में देखने को मिलेगा। ओंकारेश्वर बांध की ऊंचाई है 107 मीटर, एक सौ नवासी मीटर, 108 मीटर, एक सौ संतानवे मीटर, तो एक सौ नवासी मीटर है, 189 मीटर। देश का पहला निजी पावर प्लांट चौरई, चौरई छिंदवाड़ा, पिपरिया, होशंगाबाद, निवारी नरसिंहपुर, मदन महल, जबलपुर, तो निवारी, निवाड़ी नहीं, निवारी नरसिंहपुर में देखने को मिलेगा। देश का पहला गौ अभ्यारण्य आगर मालवा, नीमच, शिवपुरी, सिंगरौली, तो ये आगर मालवा में देखने को मिलेगा। प्रथम आदिवासी मेडिकल कॉलेज खंडवा, ग्वालियर, धार, बैतूल, तो ये खंडवा में देखने को मिलेगा प्रथम आदिवासी मेडिकल कॉलेज। भारत भवन का उद्घाटन 1975, 1982, 1993, 1982, तो ये आप देखेंगे 1982 में। एक और बात बता देता हूँ, अगर आप देखिए दो ऑप्शन सही है तो आप देखेंगे कि अगर आप लोगों ने इसमें जैसे मान लीजिए इसमें 1982 आप देख रहे हैं बी में दिया गया, उन्नीस सौ बयासी डी में दिया गया, तो आप लोग बी लगाएंगे तब भी आपका सही होगा, डी लगाएंगे तब भी आपका सही होगा, ठीक है। बीजू बावरा या हटाएंगे तो आप देखिए बिल्कुल हटा देंगे, कोई सही आंसर नहीं मानेंगे। बीजू बावरा की समाधि है धार, बुरहानपुर, चंदेरी, खर, खरगोन, तो ये चंदेरी में देखने को मिलेगी। द्रविड़ शैली का मंदिर है कंदरिया महादेव, सास बहू का मंदिर, सहस्त्र बाहु मंदिर इसे कहते हैं, सहस्त्र बाहु का मंदिर, मान मंदिर, ये सभी तो सास बहू का मंदिर ये आपको ग्वालियर में देखने को मिलेगा। सूरज सेन द्वारा निर्मित है ग्वालियर दुर्ग, मंदसौर, ओरछा या इनमें से कोई नहीं, तो ग्वालियर का किला इन्होंने ही बनवाया था सूरज सेन ने। दक्षिण का प्रवेश द्वार किस किले को कहते हैं? असीरगढ़, ओरछा, गिन्नौरगढ़ या नरवर का, तो असीरगढ़ के किले को दक्षिण का प्रवेश द्वार कहते हैं आप लोग। आमिर खान संगीत समारोह कहाँ होता है? इंदौर, भोपाल, जबलपुर या ग्वालियर, तो इंदौर में होता है आमिर खान, आमिर खान समारोह। निराला सैजन पीठ है बरकतुल्ला विश्वविद्यालय, विक्रम विश्वविद्यालय, उज्जैन राना रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय, डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, तो ये बरकतुल्ला विश्वविद्यालय भोपाल में देखने को मिलेगा। चंदेल वंश की राजधानी थी त्रिपुरी, नोहटा, शहडोल, विराटपुरी, तो ये नोहटा थी। क्या थी? नोहटा।
तो ये इस तरह से आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हो गए मध्य प्रदेश के जीके के, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के। हो सकता है पढ़ लीजिए आप लोग, दो चार क्वेश्चंस कम से कम आपकी परीक्षाओं में भी इससे आ जाते हैं तो मुझे मुझे लगता है कि खुशी की बात है। चलिए हम लोग तो मिलते ही रहते हैं, कुछ और सवाल हो आपकी, कुछ सुझाव हो तो ज़रूर आप लोग कमेंट बॉक्स खुला हुआ है और पूरी आज़ादी है आपको, दे सकते हैं, बता सकते हैं उसके बारे में, ठीक है।